जोदोस्तो अभी हम वनारिक मॉनस्ट्री में नहीं कल रात को मैं इस monastry में stay किया था तो आज हम नहीं हम मनाली के अलग नग जगाह कोनेंगे। चलो करते हैं.. तो पुर्थ कि अलग जगा पर पर शडू होगा एक जख़ू मेरा एक न्या व्लाग जो के मनाली के अलग लग जगा के होंगे, यह वह नारीक मोनेस्ट्री है, नारीक डासंग, जिसका जो है तुबिटन बुद्धिस रुजियन में काफी इंपोर्टेंस है, तो इसकी स्तापना काई साल पहले हुआ था यहां पर, तब से यहां पर नारीक डासंग के जो मौंग यह रहा मेरा आजका लामाट ड्राइवर जो बाई साफ किपने चलना है? अजब को साफ जो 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 आप लोगों को शाफ पर दिखाता हूं तो बहुत ही फुट्ट रहते हैं यहां पर आपने दुख रहें पर दुख रहें पर चोड़ते हैं पर इसके बाद गुंपा के अपने अंडर आने बादे एक रस्टोरांट है बैक साइड पर खार बोगे तो पार जो है इतना खुबसेत नजगार है तो मेरे साथ है अभी गेलोंग लवजोंग यासो तो हम दोनों अभी इदर आए हैं यहां पर मेर्लामत सुटिम से मिलने तो हम कुछ देर के लिए आपर रेस्ट करेंगे फिर इसके बाद आगी के अलग लग जगाओ को देखने जाएंगे जारे गॉंपर यहां इस लिए बहुत अची है अगा थो सी हिल टॉप साइड बेर यहां आने जाने का पहता है चुलो पिजे रहा ची जारे गॉंपर इस यहां के अलग लग ब्लॉक से पता ने चुना जब से अंधर के लिए लिए करें पूड़ी के लिए करें पूड़ी के लिए उसके साथ हम अटल टरनल में मैं कल रात को ही आये थे लेकिन दुबारह जो वहां पर विजिट कर रहे हैं देखने के लिए जाएंगे अटल टरनल की खुपसूरती को और अभी हम जो है ओल्ड मनाली के ठीक नीचे से जा रहे हैं सूलांग वेली की ओड़ तो आपको दिखाते हैं यहां के में जा रहे हैं तब दियास नदी में तो यह उसी की करामत है यह सारा जो नुफसान हुआ यहां पर तो आगे लागे तो और जा तो नुफसान मैंने कल रात को लेका तो तो आपी हैरन करते हैं जो यहां पर नुफसान किया गया है तो चलो कोई नहीं हम आगे आपको यहां के खुबसूर्थी दिखाएंगे हमेशा एक खुबसूर्थी चीज के अंदर एक खराब करते हैं वाले बार में जो है ओल्ड मनाली भी आपको नजर आएगा चलो बाइजी मनाली गोंड़े हैं मनाली मनाली गोर आपको जाना पड़ा आजे रास्ते से क्योंकि हमारा एक खाथी जो वह भी आना जाता है वह है तुनियो मेरा एक छोटा भाई है तो वह बलाबड में आया था तो उस ताइम पर मारा अच्छा घान पर चान पर जान आते कि यहां से कॉल के तो कह रहें कि वह भी आना जाते हैं हमने का ठीक है तो आप ही आजाओ तो इसले हम उसको फिक करने के लिए वापत मनाली बंचन के हो जा रहे हैं यह आ हमारा हाजीका कि अधर का हमाई है है दो झाल राइक का एक ए रहा टाए दो आप माया है है धर याक है हाझ नहीं आख कर आप है। सूचा राख मांग है हमां चलते हुआ आख एक कि यहां बंचन की की चुले, हमें ने की जसफ बनकिती कर सक घर最近 डनकिके बसकूछ bell हूँ जोफे डिना के कान से चाहर है? सुरममनाली में हूत यह पर डेखार है कि अधर पम पर जाएंग तो यहान पर ट्रेफिक लिए यहान पर जा रहे हैं तो बहुत भुछी मोगत निकालने में क्योंकि यह बहुत जिंग रौड यहां पर उम जारे Would पलचंग आपको सामने नजर आता है, वहाँ पर हम लिख लेंगे चलो जी भाई, सोचा हम बाइक क्राइप लेंगे मगर हम तीन बंदें तो एक बाइक तो आएगा है कि दो तो मोटे, एक को पतला है, उसको कोई फाइदा है आप करने इंगे, तो चलो चलते हैं, पलचंग लिखे और वॉ, जालो, चलो, जालो जाने जाएंगे, अजित फॉरिस्ट वादू के तरह है फोर्स जबर फिर्फिल के और से यहाँ पे पार्क बायो पार्क बनाएव फॉरिए तो उसके लिए हम शाम को जाएंगे तब तक हम यहां के अलग अलग गोमेंगे तब तक गेरे तो चलो आगे चलते हैं आगे आगे आपको अटार्टरनल तक शर्ड़ते हैं मैं मनाली के एक टॉप जगा पे जा रहे कह रहें यहां पे बहुत खुप सुर्थ चड़ना है वहाँ पर जाएंगे, वापी चड़ाई पर है यह जगा, जो चलता है आगे क्यों देखते हैं, जो पार में मनाली के पुप सुर्ती है, जो आपको दिखाई देगेंगे चलनो फिर चलते हैं आगे जरने के पास अब हम यह जरने के पास पहुचा था मकर जरना नहीं है, बैता फानी है यह तो अपर जाके है, मगर देखने के लिए जगा अच्छा है बहुत यहां से तो फिलाद हम यहांप देखो पत्थर के ठीमीचे बहुत अच्छा मंदिर है तो उपर यह रहा ऐसा एरिया पुल के साथ नहीं नदी चोटा था पिर उसके उसाथ दोपर पहारी और इतना खुट फिलाद यह था यहां से बहुत भड़े लगए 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 जगा के लिए इस जगह का नाम क्या था जगह का मालूम नहीं है तो हम यहाँ पर जाना पड़ता था इसलिए हम नहीं गे वापस आप हम जो है गाड़ी नीचे वापस रिवर्स करके फिलांग वैली के लिए निकलेंगे वहां से फिर अटल टरनल की हो जाएंगे तो चलो चलते हैं आगे ब को वह नजारे दिखाएंगे तो हमार साथ जुड़े है लवजा दोनियो और लवजाग गयासू तो चलो चलते हैं आप हम सोलांग वैली में एंटर कर चुके हैं थोड़ाई बच्चा यहां से पल्चंग पल्चंग क्रॉस करने वाले हैं पल्चंग एर्या को क्रॉस कर कर क हाला थोड़ा थोड़ा बच्चा उसके वाद में हाइवे पहुंच जाएंगे जो मुकेश्मी रोड मनाली को जोड़ता है और साथ में लाओल स्पीथी के एरिया को लड़ा को उसी रोड से अटर टरनल की दूड़ाई गया है जिसके वज़े से जो लाओल स्पीथी का एर ही लोड़ा थै आप सो चलो हो चुका है अचलो फे चलते हैं आगे के ओद धिको आप फिश्ने दो साल का जो करामत आया था किसा इस साल जो फ्लड़ा थे था इस साल जो फ्लाडा था तो इसका देखो हाला मनाली का इसा हो गया और बंदा नादी बीच नदी में हाग रहा अदो है बहुत करीब है जो नहीं हाग रहा है यह दो को यह में मशीने जाए में अपर यह अधर का चलो फिर चलते हैं अब अटल टॉनल की और अब हम बहुत करीब पहुंच चुके हैं यहां से एक दू मोट चड़ाई चड़ना है फिर इसके बाद हम एक्पिरिएंस ड्राइबर है एक महीन है का एक्सपिरिएंस इसको डाड लगा रहता है मोड पर आते तो दिल जो गले में आ जाता है कोई नहीं चलते हैं इस भज़ने बरोसा करके आगे बढ़ने है जी द्राइवर değiş़्र से बरोसा करना चाहिए नहीं दे कुछ है ठोग दे पता ही नहीं चालेगा सोलांग बंट इन्टर चुके देख़ों सोलांग वेली रिजरॉट कर दो शोलांग वेली जैसे ही खतम हो जाता है उसके बाद अचर टैनल आ जाता है चलू अब यहां से रटंग ला के लिए भी रास्था है जो महते हैं मुख और भूमेंगे बौटी मज़ा है वोले आंक करेंगे लोग हमार साथ है दोन्यो बैट के किने साथ हो गया है प्राइब भेड़ा है, तो यहां टाज भेड़ा है? तो क्या एक्स्पीरिस्कार में अगे बाट है दो है? तो यहां पेड़ चाहला है तो दो है, तो अंदेरे में बाट मेट के पिलाने पर चश्मा लग चुका है तो क्या दो अब है आगे के उताते हैं, कुलाम बेली के फिंटोटीने बुर्याल, क्या ही मज़ए है मालोगी हम अपने गाउं में आचुके है, वैसा ही फिलिंग है बगर यहां पर कॉनेक्टिविटी अच्छा है, एक टूरिस इलाका है इसको जैसे यहां की इंपोर्टन्स जोगों के बीच और जादा हो चुका है बहुत ही मज़ा है यहां के जगा को देखें कि कल शाम को अंदेरा हो गया था, इसके बचे से जादा तो नहीं देख पाया बगर आए अच्छा दूप है, सादे साथ जो यहां के हार्याली है, वह भी काफी हारा बरहा है और नजारे भी काफी खुंसरत लग रहा है यहां कुझे को देली चलो पद्यातरा का जो यहां पहुचके फाइनली, तो यह मुझे में रहें भी हम है तो अभी मुझे महां को से मिलेगा मैं सीमें टेयरा ड mulheres यहां लगार, नहीं रहें हैं रहें हो गो यहां ठाब तो यहां से जो आगे क्योर जाएंगे विली क्योर सोलांग वेली में बहुत ही खुफसर जगा है यहां पर ओफर भी दे रहते हैं पर गलाइडिंग जिप लाइन और मोटर बाइकिंग इन सभी चीजों का जो की काफी महंगा था यहां पर चलो लेकिन हम यह फोट शूट करेंगे देखते हैं अगर पर गलाइडिंग वसे को त मुझे यहां पर सनुम वंक्टू जी से मिलने का मुखा मिला वह आप सभी को पता है कि आज कल देली चलो पाद यात्रा के तिसले में यहां से यात्रा करें से लदाक से डेली तक तो आज वो सोलांग वेली से गुजर के जा रहे है ठीक नीचे जो उन्होंने अपना लांच प्रबंद की हुए चलते हैं यहां सोलंग वेली का देख्यों का प्राइटा सब्सपोर्स इहां पे आपको हर चीज मिल जाएगा राइडिंग के लिए तो यह देखो, सारे लोग जो राइड कर रहे हैं, यहां पर फॉर्नर भी है, इंडियन भी है, साउथ इंडियन भी है, तो चलो, यह दोनों देखो, मैंने दो सस्ता लामा ले आया अपने साथ, एक के पास भी दिये हैं, दूसरे के पास 500 रुपी बचाशा है, लेकिन यहां यहां पर काफी महंग है, थोड़ा सस्ता होता तो ले लेता है, तो यह दो कॉन्सक्राइबां निकलेंगे, यहां से 11 किलमेटर की दोरी पर है, तो चलो, निकलते हैं आटल चानल के और, दोस्तों, अब हम सोलंवेली को क्रॉस करके, आटल चानल की बहुत नर्जी को ने पह ཉड ཡ ཤ ཡ ཡ ཅ ཡ ར ཡ ཚ ཁ ག ág ན आपको पता है एडवेंचर के लिए बहुत सारे इन्होंने स्पोर्स एक्जिबिशन लगाई रुकें लेकिन थोड़ा महांगा था जो हमारे बज़र से बहुत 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 है जिसे हमने खुछ नहीं किया बस वाप फोटो शोट रो क्लिक किया और हम आगे बढ़ अभी हम जो है अटल टरनल के बहुत करीब पहुंच गए लगबक यहां से एक किलमेटर दूरी के बात हम पहुंच जाएंगे अटल टरनल के पास तो यहां के खुबसूरती जो लाजवाब है एक चुमेश्वरी वाली जगह है यह तो बहुत ही एक अच्छा दिन भी था कि मुझे सुनों वांग्चू सर से भी मिलने का मोगा मिला आप सबी को पता है देली चलो पादियात्रा जो उन्होंने खास कर जो अपने लगदाक के नेचर और जो लावल्सपिती की नेचर उसको बचाई रखने के लिए एक एन्वर्मेंटल केम्पेंग शुरू किया देली बाद हम यहां निकल जो कि अगर हमें यहां से जल्दी वापस आजाते हैं तो फिर से एक बार सोलंग वेली में मिलेंगे मुझे कहा कि लिए कि उनका लंच जो है सोलंग वेली से थोड़ा सा पहले जो है बनाए गया तो अगर पहुँ जाते तो ठीक है फिर हम उनसे वहां पर रूबरू करेंगे और जानेंगे कि उनका मेन मकसद का है इस पधियात्रा के पीछे जा रात को तीन बज दक सो के बाएगा तो एक दो लाबर पड़ा तो आप ही लेको जा कि रूरा होच में आ गया है तो चलो फाइनल आप अटल टनल में पोँचिके दिखना चाहता है आटल टनल रोटंग के पास है आटल टनल यहाँ पे देखो आटल टनल बहुत ही खुबसर जगह यह सभी जो टूरिस्स यूट्यूबर से सार यहां पाएके इस टनल का फोटो कीच रहे है इस कुली कुली जो है एक फोटो लेंगे बहुत ही खुबसर यह टनल बनाएगे अटल टनल रोटंग साउथ पोटल है अल्टिचूड जो है 10,040 फीट को है जो की काफी हाइट पर रहे है अटल टनल के उस पार जोगा सा गल्मी रहता है आप जैसे इस तनल को पार करके हम लाउस की एरिया हमें आ जाते हैं तो वहां पर सर्दी जोए एकदम से बहुत जादा बढ़ जाता है तो चलो यह रहा आटल टनल का इस साउथ साइट से हम नौर्थ के तरफ जा रहे है अब चलते हैं अब सभी के साथ अटल टनल के अंदर तक पहुँच चिके हैं नौर्थ फेस जो है श्रीसू की और अपन होता है जो कि लाहूस्पिती के डिस्टिक में आता है तो आप पहुच जे पाखनेगा है तो इस साइट या रही हवार कि बहेना स्राट जो का जड़े हो जो का ठंडी हा है कल तो बारिश था जिसक और जिसको ओर साथा ठंड था अब ही यहां पर हम पहुंचिकर नॉर्ट फिस में यह देखो वेल कॉम टू लाहोल्स पीति एए चलो जे पहुंचिकर हम लाहोल्स पीति के एलिया में है अहां क्या बज़ा है इस जो रोटंग लेकिल रास्ता है वह वाँ से है यहां पर राफ्टिंग भी होता है यहां पहुच चुके अटल टनल के नौर्थ पेस्ट तो यह मेरे साथ दुन्यों है दुन्यों कैसा लग रहा है यहां बाखे बहुत बज़ा जाज़ तेरा यहां पर किने टाइम हो है अब अब यह सेकंड थार टाइम दस सदाना पर जो दस सदाना है यह गुमकड नहीं थार यहां पर नहीं काजस पीटि के लिए और यहां के लिए पांगी बेली दिए यहां निकलता है लिए लादाक, सिरनगर शारा यहां से जाता है तो यह दो को चंद्रा और यह बागा है दोनों जो बारल अच्छा पहाड से आता है यहां के लिए एक क्रेन निकाल रहा है यह पर यहां से ट्राइब बनाया जाएगा उदर के लिए बहुत है बाइकर सारे यहां पर फोटोफीचर अब कुछ बहुत तेज़ हाँ चल रही है क्योंकि यह पुरा वेली है जिसके चलते जो बहुत तेज़ हाँ चलता है तो शाहिस आप लोगों को मेरा आवाज में ठीक सुनाई नहीं दे रहा होगा अब देखो इस साइड के लिए काजा पीति और रोटंगा ते आप अब तो बहुत तंड है क्वाया यहां पर बहुत भाइर जाए चाहरे पर जाए हुआ है अब है जुप कर लिए यहां बहुत ठंड शू कूरा है और चारे पर तंड हवा पड़ है लोगत ते पर बह।- लोडोब को मेरे नई एपीसोड मैं आप सफी का सवागाे तोन यह लाम यहां बात करता है आपका नाम कहा है पता नहीं है इनका नाम बालूम नहीं है अधिक पता दी एक बालूम नहीं है तो आप सभी जाते हैं कि हडिम्बा मातर जो है शूर्वी बीम के पत्नी थे और उनका पुत्तर भी था गटोतकच जिन्होंने जो था महाबारत की यूद में पांड़ों के उसर लड़ा और जो कौर्वों की जो सेन थे उसको पूर्व तरह से तबाह कर दिया था तो यह दो को यह है वो मंदिर यहां पर पूरा दुदी दिखी हुए है हडिम्बा मंदिर के बार में जो हरी मोर हुए है जो हरिम्बा और शुर्विर भीम है उन दोनों की मिलन का भी एक अनोखा जो है कहानी है जिसमें हरिम्बा और भीम भी जो है लड़ाई करते हैं और जब भीम जी जाता है तो हरिम्बा जो है उन से प्रेम करने लगते हैं तो इसी की चलते जहां उनके कुतल भी हुआ जिसका नाम शुर्विर गटोटकश्ता है तो यह रहा हरिम्बा मंदिर है बहुत ही खुशर जगा है थोड़ से चाड़ाई करना पड़ता है यहां पर हारक यहां पर गाड़ी भी है तो मैंने बाइ किया हुआ कि अभी उसका शॉप खुला नहीं था इसे में पैदल चलाई यहां तक तो मुझे बहुत अच्छा लगा यहां पैदल आते वए लापको उपर का नजर किखा था हुआ है यहां जो सापने है इसको मुझे ग्राउंड है ना मंदेगा हा दोस्तों काफी वाक्त अब बाइक पे चलने के बाद यानि कि मैंने मनाली से एक बाइक बुग किया था तो लग वक्त दो तीन कंटा ट्रैवल करने के बाद ने पहुंच चुका हूं सारा भाई मनस्ट्री में यह जो है मनस्ट्री कह रहा है कि कुलू के बुंतूर अडरा में पढ़ता है और कह र अब तो आप देखने घुमपा का अई अधिया अगॉर गोंपा जो इस बिल्कुल हिल्टॉप बना हुआ है बहुत ही खुतर जब है तो यहां पेक स्थूपर इक स्थूपई बनावा तो हम आगे क्योर बढ़ेंगे चलों आगे को चाहते हैं फैनल जाब में पहुंच जुकाओं सारभाइ मोनस्ट्री में सर्वकमपार हरंपार कि में सर्वसिता यह संसो बहुत ही फूसे जगाई के देपूट यह सारभाई चनपल का नजारे अब इदकोगमपा का नजारा अब इदकोगमपा का नजारा अब इदकोगमपा का ना यहां से पार में भी नहारा दाए पूरा बंतु शहर के उपर बंतु शहर के उपर पसारे पुपा जोगते जोगते ठीचुछ भूरले प्रेसे, इस साक्या को कुंप लगा कि इस अवैज को बादाई प्रेसा रहा है कि अभी आप मैं आप जब व्याज आप जब लुड़ के लादा मैंने दर्षन किया अंदर नो वीडियोग्राफिय नो फोडियोग्राफिय उसे कुछ नहीं कर पाया यह जो है गुंपा दुक्चन रुंपुचिजी का गुंपा है इसको सारा बाई गुंपा के नाम से जानते हैं यहां कुलु मनाली में ही बेहां बहुत है फूप्पा की लाओ नोगेशन को राज़ है बील्कुल टॉप पहे हैं साथ-ए-साथ हैं यह पैँ बहुत फींजगह है आप सभी जब भी कुलु मनाली के लाओगे तो बंतुर में जो है साराबाई कॉंपा है, तो यहां पर एक बद जरूर रहना और इस कॉंपा का दर्शन करना है, बहुत ही खुज़ बत है यही जो है मेरा मनाजी ट्रिप कहे लेखो, आजी शीट में बहुत ही खुज़ बत है कॉंपा के बदे एक पार्टी हो रहा हुआ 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 है क्वेरे दोनोगे आपको कहा हुआ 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 है यही झातो हुआ हमे रहे हुआ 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 हिए वोगड़ी, एंओ हुआ हुआ है बदिसक्ते है झाल झाल